नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम class 10th english के first chapter a letter to god का अध्ययन करेंगे। चलिए, सबसे पहले चैप्टर का नाम है a letter to god. Chapter हमारा स्टार्ट होता है यहां से, ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि हमको दिखने लगे। चलिए भाई, आप नीचे आ जाइए और आप थोड़ा सा इधर आ जाइए। चलिए, कोई भी दिक्कत होगी कमेंट कीजिएगा, कमेंट हमें यहां पर दिखेगा। जो भी आप कमेंट करेंगे मैं यहां पर पढ़ूंगा और उसके बाद मैं आपको रिप्लाई करूंगा, ठीक है। चलिए, सबसे पहले कहते हैं कि द हाउस, द हाउस मतलब वह घर, द ओनली वन अकेला था, in the entire valley, entire का मतलब होता है संपूर्ण, वैली का मतलब होता है घाटी। तो उस संपूर्ण घाटी में द ओनली वन अकेला था, द हाउस वह घर। तो ये सीधा सीधा पढ़ लेंगे कि वह घर उस संपूर्ण घाटी में ओनली वन अकेला था। पहली लाइन क्लियर हो गई। दूसरी लाइन क्या कहती है? दूसरी लाइन कहती है कि सेट ये बना हुआ था ऑन द क्रिस्ट चोटी पर, ऑफ अ लो हिल, लो मतलब छोटी, हिल मतलब पहाड़ी की, और ये एक छोटी पहाड़ी की क्रिस्ट पर, चोटी पर सेट स्थित था या फिर बना हुआ था। एक लाइन हमारी क्लियर हो गई। हमने क्या पढ़ लिया कि वह घर उस पूरी घाटी में अकेला था और एक छोटी पहाड़ी की चोटी पर स्थित था या फिर बना हुआ था। चलिए, आरती चौधरी कहती हैं hello, hello dear, hello hello hello, आवाज आ रही है? हेलो हेलो हेलो, हाँ <laughs> ठीक है। अब देखिए आगे क्या कहते हैं कि फ्रॉम दिस हाइट, फ्रॉम मतलब से, दिस मतलब इस, हाइट मतलब ऊंचाई से, तो इस ऊंचाई से वन, वन यानी कोई भी व्यक्ति, मैं, आप, कोई भी सामान्य व्यक्ति, कोई भी खड़ा हो जाए उस ऊंचाई पर, तो उस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति कुड शी देख सकता था। क्या देख सकता था? थोड़ा सा जूम आउट करेंगे इसको क्योंकि बहुत बड़ा हो गया है, ठीक है। कुड सी देख सकता था, द रिवर नदी को देख सकता था, एंड द फील्ड और खेतों को देख सकता था, ऑफ राइप कॉर्न। ध्यान से समझिए, राइप का मतलब होता है पकी हुई, कॉर्न का मतलब होता है मकई, लेकिन हम यहां पर कहेंगे धान की फसल, ठीक है। धान की फसल को देख सकता था, डॉटेड विथ फ्लावर्स, जिस पर फ्लावर्स, जिस पर फूल डॉटेड थे, जिस पर फूल लदे थे, यानी फूलों से लदे, फ्लावर्स डॉटेड, फूलों से लगे राइप कॉर्न, धान की फसल को, फील्ड खेत को और रिवर और नदी को कुड सी देख सकता था। तो ये सीधा सीधा हो जाएगा कि इस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति नदी को देख सकता था और फूलों से लदे धान की फसल के खेत को देख सकता था। दैट जो ऑलवेज हमेशा प्रॉमिस्ड वादा करते थे या गुड हार्वेस्ट एक अच्छी फसल का, जो हमेशा एक अच्छी फसल का वादा करते थे। कहने का मतलब अगर धान की फसल पर बहुत अच्छे अच्छे फूल लदे हैं तो जाहिर सी बात है खेती अगर अच्छी है तो फसल अच्छी होगी। चलिए, डाकू कहते हैं थैंक्स सर। बेटा आपका नाम तो बड़ा खतरनाक है, डाकू। <laughs> कहाँ के डाकू हैं आप? <laughs> चलिए ठीक है, आंसू प्रजा के प्रति कहते हैं थैंक्स सर। ठीक है, कोई दिक्कत हो कमेंट कीजिएगा, हम यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये क्लियर हो गया कि इस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति नदी को देख सकता था और फूलों से लदे धान की फसल के खेतों को देख सकता था, जो हमेशा एक अच्छी फसल का वादा करते थे। द ओनली थिंग केवल एक वस्तु, द अर्थ, द अर्थ मतलब पृथ्वी को, धरती को, धरती को केवल एक चीज की नीडेड आवश्यकता थी। धरती को केवल एक चीज की अवस्था आवश्यकता थी और वो क्या थी? वाज अ डाउनपोर। धरती को केवल एक बरसात की आवश्यकता थी, डाउनपोर मतलब बरसात की आवश्यकता थी, और अथवा एटलीस्ट कम से कम अ शावर, शावर मतलब बूंदाबांदी, थोड़ी सी बूंदाबांदी की आवश्यकता थी। तो पृथ्वी को, अर्थ को केवल थोड़ी सी बरसात अथवा थोड़ी सी बूंदाबांदी की आवश्यकता थी। Through out the morning, morning का मतलब होता है सुबह, throughout, throughout the morning का मतलब सीधा सीधा हो जाएगा सारी सुबह। थ्रू आउट द मॉर्निंग सारी सुबह लेंचो, जो ये लेंचो है ना, लेंचो कोई आम व्यक्ति नहीं है, ये लेंचो बड़ा इंपॉर्टेंट व्यक्ति है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये आपकी कहानी का हीरो है। ठीक है, तो सारी सुबह लेंचो, लेंचो क्या करता है भाई? लेंचो हु न्यू जो जानता था ही इस फील्ड अपने खेतों को इंटीमेटली, इंटीमेटली बहुत अच्छी तरह से, जो अपने खेतों को बहुत अच्छी तरह से जानता था, हैड डन नथिंग, हैड उसने डन नथिंग कुछ भी नहीं किया, नथिंग मतलब कुछ भी नहीं किया, एल्स इसके अलावा यानी उसने कुछ भी नहीं किया, बट सी देखने के, द स्काई आकाश को, टुवर्ड द नॉर्थ ईस्ट उत्तर पूर्व में, उसने आकाश को उत्तर पूर्व में देखने के अलावा डन नथिंग कुछ भी नहीं किया। ठीक है, पहला पैराग्राफ यहां से लेकर यहां तक कंप्लीट हो गया। कोई डाउट है कमेंट कीजिएगा। आगे चलें, चलिए अब वो क्या कहता है, बड़ा सुंदर है ये चैप्टर। देखिए क्या कहता है कि नाउ, अब, वी आर रियली, हमें वास्तव में गोइंग टू गेट मिलने वाला है सम वाटर, कुछ पानी। अब हमें वास्तव में कुछ पानी मिलने वाला है। वुमेन, महिला, वो अपनी महिला से कहता है, अपनी पत्नी से कहता है कि पत्नी या फिर महिला, अब हमें वास्तव में कुछ पानी मिलने वाला है। द वुमेन, वह महिला, हु वाज प्रिपेयरिंग, जो बना रही थी सपर, रात्रि का भोजन। घर में गया, अपनी पत्नी से कहा कि भाई हमको पानी मिलने वाला है। तो उसकी पत्नी क्या कर रही थी, ये भी हमको बताया गया है कि उसकी पत्नी जो थी, यानी वो महिला जो थी, प्रिपेयरिंग सपर, वो सपर तैयार कर रही थी, वो रात्रि का भोजन तैयार कर रही थी। रिप्लाइड, वो उत्तर देती है, यस, हाँ, गॉड विलिंग, अगर गॉड की विल हुई, अगर गॉड की इच्छा हुई, भगवान की इच्छा हुई, हाँ अगर ईश्वर की इच्छा हुई तो ठीक है। आगे क्या कहते हैं कि द ओल्डर बॉयज, जो बड़े लड़के थे, वर वर्किंग, वो काम कर रहे थे, इन द फील्ड, खेतों में। तो बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे, वाइल जबकि द स्मॉलर वंस, छोटे लड़के, वर प्लेइंग, खेल रहे थे, नियर द हाउस, घर के पास, जबकि छोटे लड़के घर के पास खेल रहे थे। आगे क्या कहते हैं, अनटिल, जब तक कि द वुमेन, उस महिला ने कॉल्ड टू, बुलाया नहीं, देम ऑल, उन सभी को, जब तक उस महिला ने उन सभी को नहीं बुलाया। वो क्या कहती है, कम फॉर डिनर, डिनर के लिए आ जाओ, भोजन के लिए आ जाओ। It was during the meal, it was during, during का मतलब होता है के दौरान, द मील भोजन के, दैट तो भोजन के दौरान या फिर भोजन करते समय, जस्ट एज जैसा कि। अब चलेंगे अगले पेज पर, तो देखिए यहां तक क्लियर हो गया है सबका, कोई डाउट नहीं है। क्लियर कर लेते हैं एक बार फिर से कि वह घर उस इंटायर वैली, उस संपूर्ण घाटी में ओनली वन अकेला था और sat on the crest of low hill, और एक छोटी पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। इस ऊंचाई से कोई भी व्यक्ति नदी को देख सकता था और फूलों से लदी हुई धान की फसल को देख सकता था, जो हमेशा एक अच्छी फसल का वादा करते थे। सॉरी, फूलों से लदी हुई धान की फसल के खेतों को देख सकता था, जो हमेशा एक अच्छी फसल का वादा करते थे। धरती को केवल एक वस्तु की आवश्यकता थी, या फिर धरती को केवल एक चीज की आवश्यकता थी, वो थी बरसात या फिर कम से कम एक बूंदाबांदी। तो धरती को केवल थोड़ी सी बरसात या फिर कम से कम एक बूंदाबांदी की आवश्यकता थी। सारी सुबह लेंचो, जो अपने खेतों को बहुत अच्छी तरह से जानता था, उसने कुछ भी नहीं किया सिवाय आसमान को उत्तर पूर्व में देखने के। यानी लेंचो जो अपने खेतों को अच्छी तरह से जानता था, उसने आसमान को उत्तर पूर्व में देखने के सिवाय कुछ भी नहीं किया। अब हमें वास्तव में कुछ पानी मिलने वाला है। महिला, वो महिला जो रात्रि का भोजन तैयार कर रही थी, वो उत्तर देती है, हाँ अगर ईश्वर ने चाहा तो।
बड़े लड़के खेतों में काम कर रहे थे जबकि छोटे लड़के घर के पास खेल रहे थे, जब तक कि उस महिला ने उन सभी को नहीं बुलाया। कम फॉर डिनर, भोजन के लिए आ जाओ। It was during the meal, भोजन के दौरान या फिर भोजन करते समय, दैट जस्ट एज, जैसा कि, भोजन करते समय जैसा कि। अब हमको अगले पेज पर चलना होगा तो हम आगे देखेंगे। तो जस्ट एज, जूम करते हैं, थोड़ा सा बड़ा करते हैं इसको, थोड़ा सा और बड़ा करते हैं। चलिए, just as Lencho had predicted, जैसा कि लेंचो ने प्रिडिक्ट किया था, जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी। क्लियर है? प्रिडिक्ट करने का मतलब होता है भविष्यवाणी करना। आप भी भविष्यवाणी करते हैं, आप कहते हैं ना किसी से झगड़ा हो जाती है तो आप कहते हैं बहुत मारूंगा मैं तुमके, मारूंगा यानी भविष्य में मारूंगा, अभी नहीं मारूंगा, तो भविष्य में मारूंगा यानी ये भविष्य की प्रिडिक्शन है, ये भविष्यवाणी है। तो लेंचो ने भी भविष्यवाणी की थी। तो जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी, बिग ड्रॉप्स, बड़ी बड़ी बूंदें ऑफ रेन, बरसात की, बिगन टू फॉल, गिरने लगी, बरसात की बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगी। आगे क्या कहते हैं कि जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी, रेन बिगन टू फॉल, बरसात की बड़ी बड़ी बूंदें गिरने लगी। इन द नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व दिशा से ह्यूग, बड़े बड़े माउंटेन्स, पहाड़ ऑफ क्लाउड्स, बादलों के, कुड बी सीन, देखे जा सकते थे, अप्रोचिंग, आते हुए। उत्तर पूर्व दिशा से बादलों के बड़े बड़े पहाड़ आते हुए दिख रहे थे। द एयर, हवा जो थी फ्रेश थी, ताजी थी, एंड स्वीट और मधुर थी। बरसात होने लगती है तो मौसम बहुत अच्छा हो जाता है, तो हवा ताजी और मधुर थी। द मैन, वह व्यक्ति, वेंट आउट, बाहर गया, फॉर नो अदर रीजन। ये नो अदर रीजन देखकर बच्चे कंफ्यूज होते हैं बहुत। तो कंफ्यूज होने वाली बात यहां पर सीधा सीधा है कि नो अदर रीजन का मतलब है, नो मतलब नहीं, अदर मतलब कोई दूसरा, रीजन मतलब कारण। तो कोई और कारण नहीं था या फिर किसी और कारण की वजह से नहीं। देन टू हैव, बल्कि हैव द प्लीजर, प्लीजर मतलब होता है खुशी, खुशी को फील, महसूस करने के लिए, बल्कि खुशी को फील करने के लिए, आनंद को फील करने के लिए, आनंद को महसूस करने के लिए, द रेन, बरसात के, ऑन हिज बॉडी, अपने शरीर पर। तो वो व्यक्ति बरसात के आनंद को हिज बॉडी, अपने शरीर पर फील करने के लिए, महसूस करने के लिए वेंट आउट, बाहर गया। और ये फॉर नो अदर रीजन, इसका कोई मतलब नहीं बनता, यानी कोई दूसरा कारण नहीं था। कारण सिर्फ इतना था कि वो अपने शरीर पर बरसात की बूंदों की खुशी को महसूस करना चाहता था, अर्थात वो बरसात में भीगना चाहता था। क्लियर हो गया? अब इसको थोड़ा सा मिटा दिया जाए, नहीं तो ये ऐसे बना रहेगा।
चलिए, हमारा चैप्टर हमसे आगे क्या कहता है? अरे भाई हमने मिटाया, मिटा नहीं, आप भाई हटिए यहाँ से। जबरदस्ती लोग चले आते हैं, वही हाल है, रिश्तेदार जबरदस्ती घर चले आते हैं और फिर आके पूछते हैं बेटा क्या पढ़ रहे हो, कितना पढ़ा रहे हैं तुम्हारे गुरुजी। कभी कभी ऐसा होता है ना, दो चार रिश्तेदार आ जाते हैं और ज्यादातर मम्मी पापा के आगे जरूर पूछेंगे कि क्या पढ़ रहे हो। फिर पढ़ने बताने का मन नहीं करता, ये मन नहीं होता कि बता दे क्या पढ़ रहे हो। फिर मन करता है कि कोई पत्थर उठाए या फिर कोई बड़ी सी ईंट उठाए और इनके सर पे पटक दे और बताए कि यही पढ़ रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना है, गलती से मत कीजिएगा, नहीं तो पापा बहुत मारेंगे। <laughs> चलिए ठीक है, अब आगे क्या देखते हैं कि the man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. तो वह व्यक्ति अपने शरीर पर बरसात के आनंद को महसूस करने के लिए वेंट आउट बाहर गया। एंड व्हेन ही रिटर्न, और जब वो वापस लौटा, व्हेन मतलब जब, ही मतलब वहां, रिटर्न मतलब वापस लौटा, और जब वो वापस लौटा, ही एक्सक्लेम, तो उसने कहा, these aren't rain drops. These मतलब ये, आरंट यानी आर नॉट, रेन ड्रॉप्स ये बरसात की बूंदें नहीं है, फॉलिंग जो गिर रही हैं, फ्रॉम द स्काई आसमान से, जो आसमान से गिर रही हैं, दीज आरंट रेन ड्रॉप्स ये बरसात की बूंदें नहीं हैं, दे आर न्यू कॉइन्स ये नए कॉइन्स हैं, नए सिक्के हैं। द बिग ड्रॉप्स जो बड़ी बूंदें हैं, आर टेन सेंट पीसेस ये दस सेंट के पीसेस सिक्के हैं। सेंट हमारे यहाँ पे सिक्का चलता है, मुद्रा को रुपया बोलते हैं। ये विदेशों में मुद्रा का एक और नाम होता है जिसको सेंट बोलते हैं। हर जगह पे अलग अलग देश में मुद्रा का अलग अलग नाम है। हमारे यहाँ पे रुपया चलता है, अमेरिका में डॉलर चलता है और रियाल होता है, बहुत सारे नाम होते हैं, हमको ज्यादातर नाम याद नहीं है। तो ये जो सेंट पीसेस है ना, सेंट मतलब मुद्रा का ही नाम है, हम लोग रुपया कहते हैं, यहाँ पे सेंट कहा जा रहा है। Big drops ten cent pieces, जो बड़ी बूंदे हैं वो दस सेंट के सिक्के हैं। एंड लिटिल वंस, और जो छोटी बूंदे हैं, आर फाइव, वो पांच सेंट के सिक्के हैं। ये प्रश्न बच्चों के मन में अक्सर बनता है कि यहां पर इस बरसात की बूंद को सिक्का क्यों कहा गया, पैसा क्यों कहा गया। ऐसा इसलिए कहा गया क्योंकि अब बरसात हो रही है तो बरसात की वजह से फसल अच्छी होगी, फसल अच्छी होगी तो उस फसल को बेचकर अच्छा पैसा कमाएंगे। क्लियर है? With a satisfied expression, satisfy हम लोग कहते हैं ना, हम लोग सेटिस्फाई हो जाते हैं। जैसे हम चाहते हैं अगर हम टॉप कर जाएं स्कूल में, और अगर हम टॉप कर गए सच में तो हम सेटिस्फाई हो जाते हैं, अंदर से बड़ा सुकून मिलता है। तो वो चाहता था कि बरसात हो जाए। जाहिर सी बात है, और ज्यादा सरल शब्दों में आप चाहते हैं कि चार लोगों के सामने आपका थोड़ा सा भौकाल बन जाए, और होता क्या है कि आपके पास पापा आपको एक महंगी सी बाइक दिला देते हैं, उस बाइक को लेके आप स्कूल पहुंचते हैं, स्कूल की सारी लड़कियां आपको देखने लगती हैं। आप चाहते थे कि आपको सब देखें, और जब सब आपको देखने लगते हैं क्योंकि आपके पास बाइक है तो आपको बड़ा सुकून मिलता है कि या हाँ, हाँ, यही तो मैं चाहता था, यही तो मैं चाहता था कि तुम सब मुझे देखो और तुम देख रहे हो तो मुझे बड़ा सुकून मिल रहा है। तो लेंचो भी यही चाहता था, लेंचो चाहता था कि बरसात हो, और चूंकि अब बरसात हो रही है तो उसको भी संतोष मिलता है कि हाँ मैं यही चाहता था, इतनी देर से मेरी यही इच्छा थी। फाइनेस्ट गेमिंग प्रो कहते हैं hi hi hello hi dear, हम भी हाय कर रहे हैं, टाटा बाय बाय, चलिए कोई बात नहीं। अब क्या कहते हैं कि विथ अ सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन, एक संतुष्टिपूर्ण भावना के साथ ही उसने रिगार्डेड देखा द फील्ड, खेतों को, ऑफ राइप कॉर्न, धान के खेतों को उसने देखा, विथ इट्स फ्लावर, फूलों से लदे हुए। तो एक संतुष्टिपूर्ण भावना के साथ उसने फूलों से लदे हुए धान के खेतों को, फील्ड को देखा। ड्रैप्ड, ये लिपटे हुए थे इन अ कर्टन, चादर में, ऑफ रेन, बरसात की, ये बरसात की चादर में लिपटे हुए थे। बरसात की चादर क्या होती है? बारिश हो रही है, जब आप बहुत दूर कोई चीज देखें तो आपको लगता है कि बीच में बड़ा कुछ है जिसकी वजह से हमको दूर की चीजें धुंधली दिख रही हैं, उसको बोलते हैं कर्टन ऑफ रेन, बरसात की चादर। ठीक है, तो एक संतुष्टिपूर्ण भावना के साथ उसने फूलों से लदे हुए धान के खेतों को देखा जो बरसात की चादर में ड्रैप्ड थे, लिपटे हुए थे। तो आगे कहते हैं कि बट सडनली, लेकिन अचानक स्ट्रॉन्ग वाइंड, एक बड़ी तेज हवा बिगन टू ब्लो, बहने लगी। अचानक एक तेज हवा बहने लगी, and along with the rain, और बरसात के साथ very large hail stones, very large बहुत बड़े बड़े हेल स्टोन्स, ओले, बिगिन टू फॉल, गिरने लगे। और बरसात के साथ बहुत बड़े बड़े ओले बिगिन टू फॉल गिरने लगे। आ, वेरिश खान कहते हैं सर रीडिंग का बुक, बेटा क्या लिखा है आपने वो हमको समझ में नहीं आ रहा, फिर से लिखिए, ठीक है। अच्छा, लेकिन अचानक एक तेज हवा बहने लगी और बरसात के साथ बहुत बड़े बड़े ओले बिगिन टू फॉल गिरने लगे। दीज ये ट्रूली वास्तव में डिड रिसेंबल लग रहे थे न्यू नए सिल्वर चांदी के कॉइन सिक्के। अब ये वास्तव में नए चांदी के सिक्के लग रहे थे। क्यों? चांदी के, चांदी जो होती है वो भी सफेद होती है, साथ ही साथ बर्फ भी सफेद होती है। तो वही वो कहते हैं कि अब ये वास्तव में नए चांदी के सिक्के लग रहे थे। द बॉयज लड़के, एक्सपोजिंग, एक्सपोज मतलब होता है बाहर भागना, खुल जाना एकदम से। तो एक्सपोजिंग देमसेल्फ, वो बाहर भागे टू द रेन, बरसात में। जो लड़के थे वो बरसात में बाहर भागे, ऐसे भी कह सकते हैं कि लड़के बरसात में भीगते हुए बाहर भागे, रैन आउट वो भागे, टू कलेक्ट इकट्ठा करने के लिए द फ्रोजन जमे हुए पल्स मोतियों को, इन जमे हुए मोतियों को इकट्ठा करने के लिए। हम भी बचपन में यही करते थे, जब बरसात होती थी और खास तौर पे ओले पड़ने लगते थे, बर्फ पड़ने लगती थी, तो हम दौड़ दौड़ कर उन ओलों को इकट्ठा करने लगते थे जैसे पैसे गिर रहे हों। तो ये बच्चे होते हैं, उनकी हरकतें ऐसी होती हैं, वो करते हैं ऐसा, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पर लिखा गया कि the boys exposing themselves to the rain, बच्चे बरसात में भीगते हुए बाहर भागे इन जमे हुए मोतियों को इकट्ठा करने के लिए। तो पूरा जोड़कर ऐसे पढ़ लीजिए कि बच्चे इन जमे हुए मोतियों को इकट्ठा करने के लिए बरसात में भीगते हुए रैन आउट बाहर भागे। अब क्या होता है आगे, किड्स रियली, अब ये वास्तव में getting bad, getting bad now, now मतलब अब, इट्स यहां, रियली वास्तव में, गेटिंग बैड बुरा हो रहा है, अब ये वास्तव में बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम्ड कहता है द मैन, वह व्यक्ति, वह व्यक्ति कहता है अर्थात लेंचो कहता है, लेंचो जो है हमारा हीरो है, वो कहता है कि it's really getting bad now, अब ये वास्तव में बुरा हो रहा है। एक्सक्लेम्ड मैन, वह व्यक्ति कहता है। आई होप, मैं आशा करता हूं, इट पासेस, ये गुजर जाएगा, क्विकली जल्दी, मैं आशा करता हूं कि ये जल्दी गुजर जाएगा। इट डिड नॉट पास, लेकिन ये नहीं गुजरा, क्विकली जल्दी, लेकिन ये जल्दी नहीं गुजरा। होता भी यही है, हम लोग चाहते हैं, अगर मैं चाहूं कि इस बार मैं बोर्ड एग्जाम में टॉप कर जाऊं तो क्या होगा कि कोई और टॉप कर जाएगा, जब तक कि बहुत ज्यादा मैं मेहनत ना करूं। अगर मैं चाहूं कि कल सुबह मैं चार बजे उठ जाऊंगा तो मैं बिल्कुल नहीं उठूंगा। जो हम चाहते हैं वो अक्सर नहीं होता। हम चाहते हैं कि कोई विशेष व्यक्ति हमें मिल जाए, नहीं मिलता, किसी और को मिल जाता है। तो एक कहावत है कि किसी व्यक्ति ने उस व्यक्ति को मुफ्त में पाया है जो मुझे हर कीमत पर चाहिए था। कीमत चुकाने के लिए हर व्यक्ति तैयार है, लेकिन पता नहीं किस्मत में क्या होता है कि जो चीज हमको चाहिए वो मिलती नहीं है। कोई बात नहीं, अच्छा है, जब कोई चीज नहीं मिलती तो उसकी कीमत समझ में आती है, और जब चीजें मिल जाती हैं तो वो आम हो जाती हैं। जैसे आज आपके पास अगर मोबाइल है तो मोबाइल आम है, आपको लैपटॉप चाहिए। अगर लैपटॉप है तो लैपटॉप कोई बात नहीं, बड़ी बात। अब आपको बड़ी सी टीवी चाहिए, टीवी है तो पूरा का पूरा सिनेमा हॉल चाहिए। तो ये होता है, जो चीज मिल गई उसकी कीमत इंसान, कदर इंसान नहीं करता, और जो चीज उसके पास नहीं है वो उसके लिए हमेशा सोना होता है। तो जो मिल गया वो मिट्टी है और जो खो गया वो सोना है। चलिए, it did not pass quickly, ये जल्दी नहीं गुजरा। फॉर एन आवर, एक घंटे तक द ओहेल, इन ओलों की रेंड बरसात होती रही। रेंड लगा है यहाँ पे, यानी वर्षा होती रही। ऑन द हाउस, घर के ऊपर।
द गार्डन बगीचे में, द हिल साइड पहाड़ी की तलहटी में, द कॉर्न फील्ड खेतों में, ऑन द होल वैली और संपूर्ण घाटी में। तो एक घंटे तक इन ओलों की बरसात घर पर होती रही, द गार्डन बगीचे में होती रही, पहाड़ी की तलहटी में होती रही, खेतों में होती रही और संपूर्ण घाटी में होती रही। द फील्ड जो खेत था ना, वाज वाइट, वो सफेद हो गया था, खेत सफेद हो गए थे। As if covered with salt, जैसे इन्हें नमक से ढक दिया गया हो, एज इफ जैसे कवर्ड इसे ढक दिया गया हो, विथ साल्ट नमक से। आजकल मार्केट में कुछ क्रीम आ गई है, वो क्या करती है, वो काले आदमी को भी गोरा कर देती है। ठीक वैसे ही ये भी हो गया था, ये भी गोरा हो गया था, खेत जो था वो पूरा का पूरा सफेद हो गया था, जैसे उसे नमक से ढक दिया गया। ठीक है, सुजीत यादव कहते हैं माय बेस्ट चैप्टर सर। चलिए बढ़िया चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है ये। चलिए, तो द फील्ड वाज वाइट, खेत ऐसे सफेद हो गए थे मानो कवर्ड विथ साल्ट, मानो जैसे नमक से ढक दिए गए हो। आगे कहते हैं नॉट लीफ, एक भी पत्ता रिमेन्ड नहीं बचा था ऑन द ट्रीज, पेड़ों पर, पेड़ों पर एक भी पत्ता शेष नहीं बचा था। द कॉर्न फसल वाज टोटली पूरी तरह से डिस्ट्रॉयड, बर्बाद हो गई थी, फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। द फ्लावर्स वर गोन, और जो फूल थे ना वर गोन, वो गिर गए थे, झड़ गए थे। फ्रॉम द प्लांट्स, पौधों से, और पौधों से फूल झड़ गए थे। लेंचो सोल, देखिए लेंचो लिखा है, उसके बाद अपोस्ट्रोफी एस है, जिसका मतलब होता है का, की, के। तो लेंचो की आत्मा वाज फिल्ड, भर गई विथ सैडनेस, दुख से। तो लेंचो की आत्मा दुख से भर गई। व्हेन द स्टॉर्म, और जब तूफान हैड पास्ड, गुजर गया, जब तूफान बीत गया, he stood in the middle, तो वो मध्य में खड़ा हुआ, ऑफ द फील्ड, उस खेत के, यानी वो अपने खेत के मध्य में खड़ा हुआ, एंड सैड, और बोला टू हिज सन, अपने बेटों से, और अपने बेटों से बोला, अ प्लेग, एक झुंड ऑफ लॉक्टस। लॉक्टस मतलब क्या होता है? लॉक्टस मतलब होता है insect which fly in big swarm group and destroy crops, यानी ले-, जो लैक्टस होते हैं ना, इनको टिड्डी बोलते हैं आमतौर की भाषा में। अभी बहुत ज्यादा टिड्डियां आई थी, वह बहुत ज्यादा रील्स वगैरह भी बन रही थी, टिड्डियां आई थी, वो पूरी की पूरी फसल खा जा रही थी, तो वो होते टिड्डियां। तो कहते हैं कि लेंचो की आत्मा दुख से भर गई और जब तूफान गुजर गया, वह खेत के बीच में खड़ा हुआ और अपने बेटों से बोला, अ प्लॉग ऑफ लोटस, टिड्डियों का एक प्लूग भी, टिड्डियों का एक झुंड भी उड। देखिए कैसे खड़ा है। ये इमेज आपकी बुक में, ये इमेज आपकी बुक में होगी, ठीक है। नेक्स्ट पेज पर चल रहे हैं, चलिए हम नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। वो कहता है कि अ प्लॉग ऑफ लोटस, टिड्डियों का एक झुंड भी उड। नेक्स्ट पेज पर चलिए भाई, नेक्स्ट पेज हमारा क्या कहता है कि वुड हैव लेफ्ट। थोड़ा सा और जूम करेंगे।
जूम करेंगे, जूम करेंगे, जूम करेंगे, जूम करेंगे, जूम करेंगे। पहले गाना था ना हवन करेंगे, हम गा रहे हैं जूम करेंगे, तो जूम करेंगे। चलिए, हैव लेफ्ट छोड़ देता, मोर देन दिस इससे अधिक, तो टिड्डियों का एक झुंड भी इससे अधिक छोड़ देता। द हेल इन ओलों ने हैज लेफ्ट नथिंग, लेफ्ट छोड़ा है, नथिंग कुछ भी नहीं, ओलों ने कुछ भी नहीं छोड़ा है। दिस ईयर इस साल वी विल हैव नो कॉर्न, हमारे पास कोई फसल नहीं होगी। वी विल हैव, हैव मतलब पास होना, तो नो हैव यानी नहीं होगी कॉर्न फसल, यानी इस साल हमारे पास फसल नहीं होगी। दैट नाइट वो रात was a sorrowful one, sorrowful one, sorrowful मतलब दुख भरी वन रात थी। वह रात एक दुख भरी रात थी। ऑल आवर वर्क हमारी सारी मेहनत फॉर नथिंग बेकार हो गई, अर्थात हमारी सारी मेहनत के बदले हमें कुछ नहीं मिला। आगे तो all our work for nothing, हमारी सारी मेहनत बेकार हो गई। देयर्स नो वन, अब कोई भी ऐसा नहीं है, हु कैन जो कर सके, हेल्प अस हमारी सहायता, अब कोई भी ऐसा नहीं है जो हमारी सहायता कर सके। विल हम आल सभी, हम सभी गो हंगरी भूखे रहेंगे दिस ईयर इस साल, तो इस साल हम सभी को भूखा रहना पड़ेगा। अब यहाँ पे कंप्रीहेंशन है, इसका कोई काम ही नहीं है, तीन लाइन को तीन क्वेश्चन है आपसे पूछे गए हैं कि what did Lencho hope for, छोड़िए कोई दिक्कत नहीं, आगे चलेंगे। यहाँ पे हमारा चैप्टर यहाँ पे है कि बट लेकिन इन द हार्ट, हार्ट मतलब होता है हृदय, दिल जो धक धक करता है, ठीक है, ऑफ ऑल उन सभी के, लेकिन उन सभी के हृदय में हु जो लिव्ड रहते थे इन दैट उस सॉलिटरी एक अकेले हाउस घर में, जो उस अकेले घर में रहते थे, लेकिन उन सभी के दिलों में जो उस अकेले घर में रहते थे, इन द मिडल मध्य में ऑफ द वैली घाटी के, जो घाटी के मध्य में उस अकेले घर में रहते थे, there was a single hope, single एकमात्र होप आशा थी। उन सभी के दिलों में एकमात्र आशा थी, हेल्प सहायता फ्रॉम गॉड भगवान से, भगवान से सहायता, ईश्वर से सहायता। Don't be so upset, don't be मत हो, सो अपसेट इतने उदास, इतने उदास मत हो। रवि रंजन कहते हैं देवरिया फ्रॉम यूपी, अरे आप तो हमारे बगल से हैं, चलिए कोई बात नहीं। डोंट बी सो अपसेट, इतने उदास मत हो। इवन दो यद्यपि दिस सीम ये लगता है लाइक अ टोटल लॉस की टोटल लॉस हो गया है, सब कुछ बर्बाद हो गया है, भले ही ऐसा लगता है कि सब कुछ बर्बाद हो गया है। रिमेंबर याद रखो, नो वन डाइज कोई भी नहीं मरता हंगर भूख से, कोई भी भूख से नहीं मरता।
तो इतने उदास मत हो, भले भी भले ही ऐसा लगता है कि सब कुछ बर्बाद हो गया है, याद रखो no one dies of hunger. No one dies of hunger का मतलब होता है कोई भी भूखा नहीं मरता। आमतौर पर हम लोग बोलते हैं कि टेंशन क्यों ले रहे हो, कोई भूखा थोड़ी मरता है, वो चीज। आशीष कहते हैं मैं करौली फ्रॉम राजस्थान। धन्यवाद डियर, अच्छे से पढ़िए। आगे आइए। दैट्स व्हाट दे से। देखिए ये वही बात है कि दैट्स व्हाट दे से, लोग यही कहते हैं। आप लोगों को भी कहते हुए सुनिए, आमतौर पर हमारे घर में मम्मी पापा भी कहते हैं कि कोई भूख से नहीं मरता, सबका पेट भरता है भगवान, ठीक है। तो वही दैट्स व्हाट दे से, लोग यही कहते हैं। दे मतलब लोग, से कहते हैं, दैट्स व्हाट यही, तो लोग यही कहते हैं no one dies of hunger, कि कोई भी भूखा नहीं मरता। No one dies of hunger, no one dies of hunger, कोई भी भूखा नहीं मरता। तो लोग भी यही कहते हैं कि कोई भी भूखा नहीं मरता। All through the night, through the night पूरी रात, लेंचो, लेंचो थॉट सोचता रहा, ओनली केवल ऑफ हिज अपनी वन होप एकमात्र आशा के बारे में। तो पूरी रात लेंचो अपनी एकमात्र आशा के बारे में सोचता रहा। और वो आशा क्या थी? हेल्प ऑफ गॉड, भगवान की सहायता, ठीक है। हुज आइज जिसकी आंखें, एज ही जैसा कि ही उसे हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, इंस्ट्रक्ट किया गया था, जैसा कि उसको बताया गया था। शी एवरीथिंग, शी देखती हैं एवरीथिंग सब कुछ, सब कुछ देखती हैं। इवन व्हाट इज भले ही ये डीप गहराई में हो, इन वंस कॉन्साइंस, वंस मतलब किसी व्यक्ति की, कॉन्साइंस हृदय की, भले ही ये किसी व्यक्ति के हृदय की गहराई में हो। तो भगवान सब कुछ जानते हैं। हम लोग प्रार्थना भी करते हैं, अगर हम लोग मुंह से नहीं बोलते, अपने मन में ही बोलते हैं कि भगवान हमारी सहायता कीजिए, तो भी भगवान सुनते हैं। हमारे माता पिता ने हमको यही बताया है, हमारे गुरुओं ने हमको यही बताया है, तो हमें यही बताया गया है, ठीक है। तो क्या कहता है कि हेल्प ऑफ गॉड, भगवान की सहायता, यानी वो चाहता था कि भगवान उसकी मदद करें। हुज आइज जिनकी आंखें, सी एवरीथिंग सब कुछ देखती हैं, भले ही वह बात किसी व्यक्ति के हृदय में या फिर हृदय की गहराई में छुपी हो। हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, ऐसा उसे बताया गया था। ये पहला तरीका है पढ़ने का। दूसरा तरीका आप इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं कि लेंचो, ये हो गया हुज आइज जिनकी आंखें, जैसा कि उसे बताया गया था, सब कुछ देखती हैं, भले ही यह किसी व्यक्ति के हृदय की गहराई में छुपा हो। भगवान सब जानते हैं, ठीक है। आगे अब क्या कहते हैं कि Lencho was an ox, Lencho एक ऑक्स था, लेंचो एक बैल था, ऑफ अ मैन इंसान के रूप में। लेंचो इंसान के रूप में एक बैल था। क्लास में भी कुछ बच्चे होते हैं, कितना भी पढ़े उनको समझ में नहीं आता, या फिर टीचर कितना भी पढ़ाए वो नहीं समझते, वो हमेशा मस्ती करते रहते हैं। तो वो हम कह सकते हैं ना कि इनको कितना भी पढ़ाओ इनको समझ में नहीं आएगा। वैसे ही जीवन में कुछ लोग होते हैं वो बैल की तरह मेहनत करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, ठीक है।
तो वो कहता है कि Lencho was an ox man, Lencho इंसान के रूप में एक बैल था। वर्किंग वो काम करता था लाइक एन एनिमल, एक जानवर की तरह, इन द फील्ड, खेतों में। वो खेतों में एक जानवर की तरह काम करता था, बट स्टिल, लेकिन फिर भी, ही न्यू, वो जानता था, हाउ टू राइट, लिखना, लेकिन वो फिर भी लिखना जानता था। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को, at day break, day break का मतलब होता है सुबह सवेरे, अगले रविवार को सुबह सवेरे या फिर सुबह सुबह ही, ही बिगन टू राइट, उसने लिख राइट, उसने लिखना बिगिन शुरू किया, उसने लिखना शुरू किया लेटर, एक पत्र, उसने एक पत्र लिखना शुरू किया, विच जिसे ही हिमसेल्फ, जिसे वो खुद वुड कैरी ले गया टू टाउन, कस्बे में, जिसे वो खुद कस्बे में ले गया, and place in the mail, और मेल में प्लेस कर दिया और मेल में डाल दिया। मेल में यानी पोस्ट ऑफिस में एक लाल रंग का डब्बा होता है, उसमें डाल देते हैं सब लोग अपना पत्र, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा, नहीं देखा तो पोस्ट ऑफिस जाइए, अपने घर के पास में जो पोस्ट ऑफिस हो वहां पर एक लाल रंग का डब्बा रखा होगा, उसी में सब लोग पत्र डालते हैं, ठीक है। तो अगले रविवार को सुबह सवेरे उसने एक पत्र लिखना शुरू किया जिसे वो खुद कस्बे में ले गया, यानी कस्बे तक ले गया और मेल में डाल दिया। इट वाज नथिंग, ये कुछ भी नहीं था, लेस देन अ लेटर, एक पत्र से, टू गॉड, भगवान को। तो भगवान को लिखे गए एक पत्र से लेस, लेस का मतलब होता है कम, ए भगवान को लिखे गए एक पत्र से कम, इट वाज नथिंग, ये कुछ भी नहीं था, अर्थात भगवान को लिखे गए पत्र के अलावा ये कुछ नहीं था। उसने सिर्फ भगवान को एक पत्र लिखा था बस। शिवरतन साक्या कहते हैं सर आपका पढ़ाया हुआ बहुत अच्छा समझ आता है, धन्यवाद डियर, हम भी बहुत मेहनत करते हैं आप सबको पढ़ाने के लिए, ठीक है, तो आप लोग भी मेहनत करिए। आगे देखिए, थोड़ा सा ऊपर जाएंगे, हमारा चैप्टर देखिए क्या कहता है कि गॉड, उसने अपने पत्र में क्या लिखा था, गॉड भगवान, ही ब्रॉट, उसने लिखा, इफ यू, यदि आप, don't help me, do not help me, अगर आप मेरी मदद नहीं करेंगे, माय फैमिली तो मेरा परिवार, एंड आई और मुझे, विल गो हंग्री, भूखा रहना पड़ेगा, दिस ईयर, इस साल। तो मेरे परिवार को और मुझे इस साल भूखा रहना पड़ेगा। आई नीड, मुझे आवश्यकता है हंड्रेड पीसोस, सौ पीसोस की, मुझे सौ पीसोस की आवश्यकता है। पीसोस भी मुद्रा का नाम है, ठीक है। हम लोग रुपया कहते हैं कि मुझे सौ रुपये की आवश्यकता है, वो कह रहा है कि मुझे सौ पीसोस की आवश्यकता है। In order to sow, sow मतलब बोने के लिए, माय फील्ड मेरे खेतों को, अगेन दोबारा मेरे खेतों को दोबारा बोने के लिए, एंड टू लिव और जिंदा रहने के लिए, अनटिल द क्रॉप, अनटिल जब तक कि द क्रॉप फसल कम्स तैयार नहीं हो जाती, जब तक कि फसल तैयार नहीं हो जाती, बिकॉज क्योंकि द हेल स्टॉर्म ओलो ने, क्योंकि ओलो ने यानी dot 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 sorry dot dot dot, इसका मतलब उसने लिखा था आगे कि ओलो ने मेरी पूरी फसल बर्बाद कर दी है, ठीक है। तो हमारे लेखक जानते थे कि हम ये कहानी पहले से ही जानते हैं, तो उन्होंने पूरी बात नहीं लिखी बल्कि वो डॉट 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 कर देते हैं, ठीक है।
ही ब्रॉट, उसने लिखा टू गॉड, भगवान के लिए, ऑन द इन्वलॉप, लिफाफे पर। लिफाफा वो होता है जिसके अंदर पत्र होता है, हम लोग लिफाफा फाड़ते हैं फिर अंदर से पत्र निकालते हैं। तो उसने लिफाफे पर भगवान लिखा या फिर लिखा भगवान के लिए, पुट द लेटर, और लेटर को, उस पत्र को पुट रखा इनसाइड, लिफाफे के अंदर रखा, एंड स्टिल ट्रबल्ड, और अभी भी थोड़ा सा घबराया हुआ, वेंट टू टाउन, कस्बे में गया। At the post office, post office पहुंचकर ही प्लेस्ड अ स्टैंप, उसने एक स्टैंप लगाया ऑन द लेटर, पत्र पर, मोहर लगाते हैं ना वो चीज, तो उसने पत्र पर एक स्टैंप लगाया एंड ड्रॉप्ड, और इसे डाल दिया, इट, इस पत्र को डाल दिया into the mail box, mail box में यानी उस लाल डब्बे में, और इस पत्र को उस लाल डब्बे में यानी मेल बॉक्स में डाल दिया। ठीक है, क्लियर हो गया कि उसने लिफाफे पर लिखा भगवान के लिए, पत्र को लिफाफे के अंदर डाला और अभी भी थोड़ा सा घबराया हुआ कस्बे में गया। पोस्ट ऑफिस पहुंचकर उसने पत्र पर एक स्टैंप लगाया और ड्रॉप्ड इट, और इस पत्र को into the mail box, mail में डाल दिया। अब ध्यान से समझिए, लेंचो की कहानी खत्म हो गई। अब कहानी है जो पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी हैं उनकी। वन ऑफ द एम्प्लॉयज, कर्मचारियों में से वन, कर्मचारियों में से एक, ठीक है, हु वाज अ पोस्टमैन, जो एक पोस्टमैन था, जो एक डाकिया था, एंड आल्सो, और भी हेल्प, मदद भी किया करता था at the post office, post office में, डाकघर में, और डाकघर में मदद भी किया करता था। वेंट गया टू हिज बॉस, अपने बॉस के पास, अपने बॉस के पास गया, लाफिंग हर्टली, हर्टली जब हम बोलते हैं कोई चीज तो लाफिंग की अगर बात है तो लाफिंग हर्टली का मतलब होता है जोरों से हंसता हुआ। एंड शोड हिम, और उसने उसे दिखाया द लेटर, पत्र को, द गॉड, भगवान के लिए, और भगवान के लिए लिखे गए पत्र को शोड हिम, उसको दिखाया। ठीक है, तो कर्मचा-, कर्मचारियों में से एक जो एक डाकिया था और पोस्ट ऑफिस के कामों में मदद भी किया करता था, वो जोरों से हंसता हुआ अपने बॉस के पास गया और उसे भगवान के लिए लिखे गए पत्र को दिखाया। नेवर इन हिज कैरियर, अपने पूरे कैरियर में, अपने पूरे नौकरी के दौरान, एज अ पोस्टमैन, पोस्टमैन के रूप में, तो पोस्टमैन के रूप में अपनी पूरी नौकरी के दौरान हैड ही नोन, उसने नहीं जाना था दैट एड्रेस, इस पते को, उसने इस पते को नहीं देखा था या फिर वो इस पते को नहीं जान सका था। आज तक किसी ने भगवान को पत्र लिखा? किसी ने नहीं। किसी ने फोन करके भगवान से बात करने की बात कोशिश की? किसी ने नहीं। ये असंभव है। वही वो कह रहा है कि एक डाकिए के रूप में अपनी पूरी नौकरी के दौरान उसने कभी भी इस पते को नहीं जाना था। द पोस्ट मास्टर, जो पोस्ट मास्टर था वो अम्फैट, वो एक मोटा, एमिएबल, एमिएबल का मतलब होता है फ्रेंडली एंड प्लीजेंट, फ्रेंडली का मतलब होता है मित्रवत, जो सबसे मित्रता कर लेता हो, एंड का मतलब होगा और प्लीजेंट मतलब खुश मिजाज। तो वो एक खुश मिजाज सज्जन व्यक्ति था, ठीक है। तो पोस्ट मास्टर एक मोटा, एमिएबल, खुश मिजाज और सज्जन व्यक्ति था। नेक्स्ट पेज पर चलेंगे। फेलो, फेलो का मतलब वही व्यक्ति, तो वो एक खुशमिजाज और मैत्रीपूर्ण सज्जन व्यक्ति था। अच्छा, आप लोगों को क्लियर दिख रहा है ना? कोई दिक्कत हो तो हमको बताइएगा, ठीक है। हम और ज्यादा जूम करेंगे, हम ज्यादा जूम नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम यहाँ पे खड़े हो जाते हैं, यहाँ पे पेज दिख जाता है, हमारा काम हो जाता है। राज मुस्कान कहती हैं हेलो गैस, गैस, अच्छा हेलो गाइस, ठीक है, सभी गाइस और हमारी भैंसिया भी, सब लोग आपको हमारी तरफ से हेलो करते हैं, ठीक है। आल्सो ब्रोक आउट, वो भी ब्रोक आउट हो गया, लाफिंग यानी वो भी जोरों से हंस पड़ा, ठीक है। बट लेकिन ऑलमोस्ट इमीडिएटली, लेकिन तुरंत ही, ही टर्न सीरियस, वो सीरियस हो गया, लेकिन तुरंत ही वो गंभीर हो गया, ठीक है। एंड टैपिंग द लेटर, और उस पत्र को टैप करते हुए, टैप का मतलब होता है थपथपाना, किसी चीज को हम थपथपाते हैं तो, और उस पत्र को थपथपाते हुए ऑन हिज डेस्क, अपनी मेज पर कमेंटेड, उसने कहा व्हाट फेथ, कैसा अद्भुत विश्वास है। फेथ मतलब होता है विश्वास, कैसा अद्भुत विश्वास है। आई विश, आई विश यानी काश, मैं आशा करता हूं कि काश आई हैड, मुझ में भी होता द फेथ, ऐसा ही विश्वास, द मैन, इस व्यक्ति के जैसा, हु रॉट, जिसने लिखा है दिस लेटर, इस पत्र को। काश मुझ में भी इस व्यक्ति के जैसा विश्वास होता जिसने इस पत्र को लिखा है। स्टार्टिंग अप, जो शुरू करना चाहता है, अ कॉरेस्पॉन्डेंस, एक पत्र व्यवहार, विथ गॉड, भगवान के साथ, जो भगवान के साथ पत्र व्यवहार शुरू करना चाहता है, तो पत्र के माध्यम से बात करना चाहता है, ठीक है। चलो और जूम कर देते हैं, क्या करना है अब, ठीक है। शो, इसीलिए in order not to shake, ना डगमगा जाए, यानी डगमगा ना जाए, द राइटर्स फेथ, लेखक का विश्वास इन गॉड, भगवान में, इसीलिए लेखक का विश्वास भगवान में ना डगमगा जाए, शेक ना हो जाए, the post master came up, post master came up with an idea, post master को एक आइडिया केम अप आया, पोस्ट मास्टर को एक विचार आया। क्या विचार आया?
आंसर द लेटर, इस पत्र का आंसर किया जाए, इस पत्र का उत्तर दिया जाए। अब ध्यान से समझिए, बट वेन, लेकिन जब ही ओपन, उसने खोला इट, इसे, लेकिन जब उसने इसे खोला, उस लिफाफे को उसने जब खोला, इट वाज एविडेंट, तो ये स्पष्ट हो गया, दैट टू आंसर की उत्तर देने के लिए इट उस इसका, कि इस पत्र का उत्तर देने के लिए ही नीडेड समथिंग मोर, ही उसे नीडेड आवश्यकता है, समथिंग मोर कुछ और चीज की या फिर किसी और चीज की, देन गुडविल नेक भावना, इंक स्याही एंड पेपर और स्याही पेपर के। ठीक है, तो जब उसने इसे खोला, इट वाज एविडेंट, तो ये हो गया, बट वेन ही ओपन, लेकिन जब उसने इसे खोला तो ये स्पष्ट हो गया कि इस पत्र का उत्तर देने के लिए उसे नेक भावना, स्याही और कागज के अलावा भी किसी और चीज की आवश्यकता है। उसने पैसे मांगे थे। आगे देखिए, बट लेकिन ही स्टक, वो अडिग रहा टू हिज रेसोल्यूशन, अपने निश्चय पर, लेकिन वो अपने निश्चय पर अडिग रहा, जिस जो उस निश्चय उसने कर लिया था उस निश्चय पर वो अडिग रहा। ही उसने आस्क फॉर मनी, पैसे मांगे, फ्रॉम हिज एम्प्लॉयज, अपने कर्मचारियों से, उसने अपने कर्मचारियों से पैसे मांगे। ही हिमसेल्फ, उसने खुद गेव दिया, पार्ट ऑफ हिज सैलरी, अपनी सैलरी, अपनी तनख्वाह का पार्ट, कुछ हिस्सा, उसने खुद अपनी तनख्वाह का कुछ हिस्सा दिया। एंड सेवरल फ्रेंड, और अपने ऑफ हिज, अपने सेवरल फ्रेंड, बहुत मित्रों से, वर ऑब्लाइज्ड, उसने अनुरोध किया टू गिव, देने के लिए, समथिंग, कुछ देने के लिए, और अपने बहुत से मित्रों से उसने कुछ देने के लिए अनुरोध किया। For an act of charity, for an act of charity का हिंदी होता है दान के रूप में, ठीक है। लेकिन वो अपने निश्चय पर अडिग था, उसने अपने कर्मचारियों से कुछ पैसे मांगे, उसने खुद अपनी तनख्वाह का कुछ हिस्सा दिया और अपने बहुत से मित्रों से उसने दान के रूप में कुछ न कुछ देने के लिए कहा, ठीक है। गिव मतलब देना, ऑब्लाइज मतलब अनुरोध किया, तो देने का अनुरोध किया। देखिए, इट वाज इम्पॉसिबल, ये असंभव था फॉर हिम, उसके लिए, उसके लिए ये असंभव था टुगेदर, टुगेदर इकट्ठा कर पाना, द हंड्रेड पीसोस, सौ पीसोस, सौ पीसोस उसके लिए इकट्ठा कर पाना असंभव था। मैं अभी आपसे कह दूं कि मुझे हजार रुपए की आवश्यकता है, आप अपने सभी मित्रों से मांगेंगे तो भी हजार रुपए इकट्ठा करवाना आपके लिए मुश्किल होगा। तो वही चीज वो कहता है कि उसके लिए किसी भी तरह से सौ पीसोस इकट्ठा कर पाना असंभव था। सो ही वाज एबल, इसीलिए वो एबल हो सका, वो इकट्ठा कर सका, टू सेंड, भेजने के लिए द फार्मर, उस फार्मर को, उस किसान को, only a little more than half, आधे से ओनली अ लिटिल मोर, थोड़ा सा अधिक देन हाफ, आधे से, इसीलिए वह उस किसान को आधे से थोड़ा सा अधिक ही धन भेजने के योग्य हो सका, अर्थात आधे से थोड़ा अधिक धन भेज सका। सौ का आधा पचास, तो पचास से थोड़ा सा ज्यादा, साठ या सत्तर, ठीक है। तो उसके लिए किसी भी तरह से सौ पिसोस इकट्ठा कर पाना असंभव था, इसीलिए वह किसान को केवल आधे से थोड़ा अधिक ही धन भेज सका। ही पुट द मनी, उसने पैसों को रखा इन एन एनवेलप, एक लिफाफे में। उसने पैसों को एक लिफाफे में रखा। एड्रेस टू लेंचो, इस पर लिफाफे पर उसने लेंचो का एड्रेस लिखा, लेंचो का पता लिखा। एंड विथ इट, और पैसों के साथ अ लेटर, एक पत्र कंटेनिंग, एक पत्र भी रखा। ओनली अ सिंगल वर्ड, जिस पर केवल एक शब्द लिखा था, एज अ सिग्नेचर, हस्ताक्षर के रूप में गॉड, यानी उस पूरे पत्र पर सिर्फ गॉड लिखा था, खूब बड़ा बड़ा, भगवान, ठीक है। तो उसने पैसों को लिफाफे में रखा, लिफाफे पर लेंचो का पता लिखा और इन पैसों के साथ उसने एक पत्र भी रखा जिस पर हस्ताक्षर के रूप में केवल एक शब्द लिखा था, गॉड, भगवान। अगली आगे आगे चलेंगे। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को लेंचो केम, लेंचो आ गया, बिट अर्लियर, थोड़ा सा जल्दी, देन यूजुअल, रोज की अपेक्षा। तो अगले रविवार को रोज की अपेक्षा लेंचो थोड़ा सा जल्दी आ गया। टू आस्क, यह पूछने के लिए, देर वाज लेटर, कि क्या उसके लिए कोई, फॉर हिम, कि क्या फॉर हिम, क्या उसके लिए देर वाज अ लेटर, कोई पत्र आया है। तो क्या पूछने के लिए आया था कि क्या उसके लिए कोई पत्र आया है। It was the postman, postman यानी डाकिए ने, हिमसेल्फ, डाकिए ने खुद, हु हैंडेड, दिया, द लेटर, उस पत्र को, टू हिम, उसे, डाकिए ने खुद उसे वो पत्र दिया। वाइल द पोस्टमास्टर, जबकि पोस्टमास्टर, जो पोस्टमास्टर था वो एक्सपीरियंसिंग, अनुभव कर रहा था, द कंटेंटमेंट, संतुष्टि का, ऑफ अ मैन, किसी ऐसे व्यक्ति की तरह, who has performed a good deed, जिसने गुड डीड, कोई अच्छा परफॉर्म किया हो, कोई अच्छा काम किया हो। किसी दिन सड़क पर जा रहे हैं, कोई बूढ़ा व्यक्ति गिर गया, आपने उसे उठा दिया, तो आपको अच्छा लगता है अंदर से कि चलिए हमने किसी की मदद की। कोई बच्चा है, उसका पैसा गिर गया है, आप उसके पीछे हैं, वो थोड़ी दूर आगे गया, उसके पैसे आपको मिल गए, आपने उन पैसों को उठाया, उस बच्चे ने वापस आपके आपसे पूछा कि भैया आपको पैसा मिला क्या हमारा? आप कह देते हैं कि हाँ मिल गया है, आप अपना पैसा रख लो। तो जब आप किसी को उसका पैसा दे देते हैं ना, तो आपको संतुष्टि मिलती है। लेकिन अगर आप उसी पैसों को अपनी जेब में रख लेते हैं और उससे कहते हैं कि नहीं मिला, तो आपका मन अपने आप में आपको नीचा दिखाता रहता। तो जब भी आप कोई अच्छा काम करते हैं तो आपको अच्छा लगता है अंदर से। जब आप किसी को कोई चीज दान देते हैं तो आपको अच्छा लगता है। अच्छे काम इसीलिए किए जाते हैं ताकि हमको अच्छा लगे, ठीक है।
रवि रंजन कहते हैं पोस्ट मास्टर कितना पैसा भेजा सर? चैप्टर में आगे चलेंगे बताएगा। तो इट वाज द पोस्टमैन, डाकिए ने खुद handed the letter to him, लेंचो को वह पत्र दिया, जबकि पोस्ट मास्टर उस व्यक्ति की तरह अनुभव कर रहा था, ऑफ अ मैन, उस व्यक्ति की तरह एक्सपीरियंसिंग द कंटेंटमेंट, संतुष्टि का अनुभव कर रहा था, who has performed a good deed, जिसने कोई अच्छा काम किया हो। Looked on from his office, और वहां भी लुक्ड कर रहा था, वो भी देख रहा था, फ्रॉम हिज ऑफिस, अपने ऑफिस से, और वहां भी अपने ऑफिस से देख रहा था, वो भी अपने दफ्तर से देख रहा था। विनय मिश्रा कहते हैं गुरुजी वेरी वेरी थैंक्स, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, धन्यवाद डियर। अब देखिए लेंचो शोड, लेंचो ने नहीं दिखाया नॉट अ स्लाइटेस्ट, थोड़ा सा भी सरप्राइज, थोड़ा सा भी आश्चर्य नहीं दिखाया, अर्थात लेंचो थोड़ा सा भी आश्चर्यचकित नहीं हुआ। ऑन सीइंग द मनी, इन पैसों को सी करके, इन पैसों को देख करके, पैसों को देख करके लेंचो थोड़ा सा भी आश्चर्यचकित नहीं हुआ। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, उसका कॉन्फिडेंस सच ऐसा था, ऐसा उसका विश्वास था, उसे विश्वास था कि इन पैसों को भगवान ने ही भेजा है, ऐसा उसका विश्वास था, इतना ऊंचा विश्वास, सोचिए, सोचने वाली बात है। कोई दूसरा आदमी होता तो सोचता करे पैसे आ कहां से गए, भगवान के पास पत्र जा ही नहीं सकता, लेकिन वो थोड़ा सा भी आश्चर्यचकित नहीं हुआ। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, ऐसा उसका विश्वास था। But he became angry, but लेकिन ही वहां बिकेम एंग्री, गुस्सा हो गया, लेकिन वो गुस्सा हो गया। दुनिया का आदमी है, पैसे मिल जाए खुश होते हैं, ये पैसे पाके गुस्सा हो रहा है, क्यों? व्हेन जब ही काउंटेड गिना द मनी, जब उसने मनी उन पैसों को काउंटेड गिना, लेकिन वो गुस्सा हो गया जब उसने उन पैसों को गिना। गॉड भगवान could not have made a mistake, mistake made नहीं कर सकते, नॉट हैव मेड कभी नहीं कर सकते, भगवान कभी भी mistake could not have made नहीं कर सकते, भगवान कभी भी गलती नहीं कर सकते। नॉर और ना ही कुड ही हैव डिनाइड, और ना ही वो मना कर सकते हैं लेंचो को, और ना ही वो लेंचो को मना कर सकते हैं व्हाट, उसके लिए जो ही उसने हैड रिक्वेस्टेड प्रार्थना की थी, और ना ही वो उसके लिए उसे मना कर सकते हैं जो उसने रिक्वेस्ट की थी, जो उसने प्रार्थना की थी। क्यों? भगवान के पास तो बहुत पैसा है, हम सब जानते हैं भगवान हमको पैसा दे दीजिए, मांगने जाते हैं तो वो जानता है भगवान के पास बहुत पैसा है और भगवान पैसे देने से तो मना नहीं कर सकते, और ना ही वो गलती कर सकते हैं। तो भगवान कभी गलती नहीं कर सकते और ना ही वो लेंचो को मना कर सकते हैं उस चीज के लिए जो उसने रिक्वेस्ट की थी, जो उसने मांगी थी, या फिर जिस चीज के लिए उसने प्रार्थना की थी। इमीडिएटली तुरंत ही लेंचो वेंट अप, लेंचो गया टू द विंडो, खिड़की के पास। लेंचो तुरंत खिड़की के पास गया टू आस्क मांगने के लिए फॉर पेपर कागज एंड इंक और स्याही। लेंचो तुरंत खिड़की के पास कागज और स्याही मांगने के लिए गया। On the public writing table, और पब्लिक राइटिंग टेबल पर आम जनता बैठकर जहां पर लिख सकती है उसको बोलते हैं public writing table. Post office जाइए तो वहां पर आपको पब्लिक राइटिंग टेबल मिलेगी, यानी वहां पर बैठकर आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो on the public writing table, public writing table पर बैठकर या फिर आम जनता लेखन टेबल पर बैठकर या फिर आम जनता लेखन मेज पर बैठकर, ही स्टार्टेड टू राइट, उसने स्टार्ट कर दिया, उसने शुरू कर दिया टू राइट लिखना, उसने लिखना शुरू कर दिया। सर पांच मिनट की क्लास और रहेगी, चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा पांच मिनट में, ठीक है। जाना है क्या आपको? ठीक है बैठिए। हमारे सर थोड़ा जल्दबाजी में है आज क्योंकि चैप्टर हम ज्यादा खींच रहे हैं, कोई बात नहीं है। आगे देखिए, on the public writing table he है, ही स्टार्टेड टू राइट। तो पब्लिक राइटिंग टेबल पर आम जनता लेखन मेज पर बैठकर उसने लिखना शुरू कर दिया। विथ मच व्रिंकल, ये क्या है सर, आ गया है। तो अब क्या कहते हैं कि विथ मच व्रिंकलिंग, और बहुत ज्यादा व्रिंकलिंग हो गई थी ऑफ हिज ब्रो, ब्रो मतलब होती है भौहें, उसकी भौहें व्रिंकल हो गई थी, उसकी भौहें सिकुड़ गई थी। With much wrinkling of his brow, उसकी भौहें बहुत सिकुड़ गई थी। क्यों सिकुड़ गई थी? Caused by the effort, effort करने की वजह से। कॉज्ड बाय एफर्ट, एफर्ट मतलब होता है प्रयास, कॉज्ड मतलब प्रयास करने की वजह से। ही हैड टू मेक, जो वो मेक कर रहा था, टू एक्सप्रेस, दिखाने के लिए, दिखाने का प्रयास करने की वजह से हिज आइडियाज, उसके विचारों को, उसके विचारों का, विचारों को दिखाने का प्रयास करने की वजह से। कुछ लोग गुस्सा होते हैं तो भौहें ऐसे सिकुड़ जाती हैं, ठीक है। तो उसके विचारों को दिखा रही थी कि एकदम गुस्सा है वो, एकदम गुस्से में लाल है, उसकी भौहें सिकुड़ गई हैं, ठीक है। जोड़ लेंगे। इमीडिएटली लेंचो वेंट अप, ये हो गया था, तो ये हो गया था, यहां पे हैं हम कि हिज आइडियाज, उसके विचारों को एक्सप्रेस, प्रदर्शित करने का, मेक प्रयास करने की वजह से, कॉस्ट की वजह से हिज ब्रो, उसकी भौहें मच व्रिंकलिंग सिकुड़ गई थी। क्लियर हो गया। तो तुरंत लेंचो खिड़की के पास कागज और स्याही मांगने के लिए गया और आम जनता लेखन टेबल पर बैठकर ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना शुरू किया। With much wrinkling of his brow caused by the effort he had made to express his ideas, his ideas उसके विचारों को एक्सप्रेस प्रदर्शित करने का, एफर्ट प्रयास करने की, कॉज्ड वजह से, with much wrinkling his brows, उसकी भौहें सिकुड़ गई थी। यानी सीधा सीधा पढ़ लेंगे कि उसके विचारों को प्रदर्शित करने का प्रयास करने की वजह से उसकी भौहें सिकुड़ गई थी, ठीक है।
When he finish, जब उसने लिख लिया, जब उसने अपना काम पूरा कर लिया, he went to the window, वो खिड़की के पास गया, टू बाई अ स्टैम्प, उसने एक स्टैम्प खरीदा, उसने एक मोहर खरीदी। स्टैम्प मतलब एक होता है छोटा सा मोहर आता है, ठीक है। तो उसने एक स्टैम्प खरीदा, विच ही लिक्ड, जिसे उसने चाटा, एंड देन अफिक्स्ड, और फिर चिपका दिया, ठीक है। तो जब उसने अपना पत्र लिख लिया, वो खिड़की के पास गया, उसने एक स्टैंप खरीदा जिसे उसने चाटा और अफिक्स्ड और चिपका दिया। ये देखिए खिड़की के पास गया है, द इन्वेलप लिफाफे पर, जिसे उसने चाटा और फिर लिफाफे पर चिपका दिया, with a blow of his fist. Fist मतलब हथेली से मारकर। जब आप गम से कोई चीज चिपकाते हैं तो आप उसको बार बार ऐसे टैप करते हैं, मारते हैं उस पर, ठीक है। तो the envelope with a blow of fist, अपनी हथेली से मारकर उसने उसको लिफाफे पर चिपका दिया। द मोमेंट, जिस क्षण, द लेटर, वह पत्र, फेल गिरा, into the mail box, mail box में, जिस क्षण वो पत्र मेल बॉक्स में गिरा, the mail box, the post master, वहां post master went to open it, post master went गया, टू ओपन इट, और इसे ओपन किया और इसे खोला, ठीक है। तो जिस क्षण, द मोमेंट जिस क्षण, the letter fell into the mail box, जिस क्षण वह पत्र मेल बॉक्स में गिरा, पोस्ट मास्टर, यहां पे लिखा है पोस्ट मास्टर, यानी पोस्ट मास्टर खुद गया, तो पोस्ट मास्टर गया और इसे खोला। इट सैड, इस पत्र में लिखा था, गॉड, भगवान, ऑफ द मनी, जो पैसे, दैट आई आस्क्ड, मैंने मांगे थे, फॉर, यानी जो पैसे मैंने मांगे थे, ओनली सेवेंटी पीसोस, केवल सत्तर पीसोस रीच्ड मी, मुझे मिले हैं। ध्यान रखिएगा, हर बार बोर्ड एग्जाम में संभव है कि ये जरूर आ जाए कि उसको कितने पैसे मिले थे, तो आपको याद रखना है कि उसको सेवेंटी पीसोस मिले थे, सत्तर पीसोस मिले थे। बहुविकल्पी में ये प्रश्न आता है, ठीक है। तो उस पत्र में लिखा था, इट सेड, उस पत्र में लिखा था, God the money that I asked for, भगवान जो पैसे मैंने आपसे मांगे थे, ओनली सेवेंटी पीसोस रीच्ड मी, उसमें से केवल सत्तर पीसोस ही मुझे मिले हैं। सेंड मी, मुझे भेज दीजिए, द रेस्ट, बाकी के पैसे, मुझे बाकी के पैसे भी भेज दीजिए। सिंस आई नीड इट, क्योंकि मुझे आवश्यकता है, इट इन पैसों की, वेरी मच, बहुत ज्यादा, क्योंकि मुझे इन पैसों की बहुत बहुत ज्यादा आवश्यकता है। बट लेकिन, डोंट सेंड, मत भेजिएगा, इट इन पैसों को, लेकिन इन पैसों को मत भेजिएगा, टू मी मुझे, लेकिन मुझे इन पैसों को मत भेजिएगा, थ्रू द मेल, डाक से, मुझे इन पैसों को डाक से मत भेजिएगा, बिकॉज क्योंकि द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज, क्योंकि पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉय, पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी, आज are a bunch of crooks, चोर, क्रुक्स मतलब होता है चोर या फिर ठग कह सकते हैं, तो क्रुक्स का बंच है, ठगों का समूह है। लेकिन मुझे इन पैसों को डाक से मत भेजिएगा क्योंकि डाक घर के कर्मचारी ठगों का समूह है। और लास्ट में उसने अपना साइन किया लैंचो। यहां पर आप देख सकते हैं कैसे डाकघर में खिड़की के पास गया है, अपना पत्र दे रहा है, ये आपकी बुक में भी होगा।
अब अगर आप अपनी किताब के सभी चैप्टर बहुत बारीकी से पढ़ना चाहते हैं, प्लस अपना पूरा ग्रामर पढ़ना चाहते हैं, प्लस आप चाहते हैं कि आपकी बुक के सभी क्वेश्चन आंसर और पूरी ग्रामर के नोट्स आपको मिल जाएं, तो ये सारी चीज़ें प्राप्त करने के लिए आप हमारा Desire point App Download कर लीजिए। ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे, वो लिंक आपको सीधा हमारे ऐप पर प्ले स्टोर पर ले जाएगा। प्ले स्टोर से आपको हमारा App Download कर लेना है अपने फ़ोन में, ऐप पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है और ऐप पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आप अच्छी तरह से बारीकी से मन लगाकर सभी चैप्टर्स को पढ़ सकेंगे, सारे नोट्स मिल जाएंगे और कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। और हाँ, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको मिल जाएगा। अगर आपको कोई दिक्कत होगी तो आप हमसे कॉन्टैक्ट करके बात भी कर सकेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे लाभ ले सकें।